आप देखना शुरू कर चुके हैं तेजी से बढ़ता digital media platform Vardaan express. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे छतरपुर के बाबूराम चतुर्वेदी स्टेडियम में, जिसकी चर्चाएँ सुर्खियाँ लगातार बटोर रही हैं और यहाँ पे अब खेल प्रेमियों ने छतरपुर के कलेक्टर को एक ज्ञापन सौंपा है, जिसमें कहा गया है कि नवनिर्मित स्टेडियम का उपयोग सिर्फ खेल के लिए ही किया जाए। इस तरीके की बातें कही गई हैं और लिखित में एक ज्ञापन छतरपुर के कलेक्टर को दिया गया है। साथ ही उनसे यह कहा गया है कि किसी भी प्रकार के सामाजिक, धार्मिक और सांस्कृतिक गतिविधियाँ स्टेडियम में अब संचालित ना हो, क्योंकि ये स्टेडियम बनकर एक खूबसूरत तैयार हो चुका है और इसे सिर्फ खिलाड़ियों को समर्पित कर दिया जाए। इस बात को लेकर छतरपुर के कलेक्टर जो हैं उन्हें गुरुवार को ज्ञापन सौंपा गया है और सभा कक्ष में मलखम एथलेटिक्स, क्रिकेट और बैडमिंटन तथा अन्य खेल के खिलाड़ियों ने कोच सहित यहाँ पे जो छतरपुर के कलेक्टर हैं पार्थ जायसवाल, उनको ज्ञापन सौंपा है और ज्ञापन में स्टेडियम में मिली सुविधाओं को लेकर आभार भी व्यक्त किया गया है। इस दौरान यहाँ पे कई खिलाड़ी मौजूद रहे जिन्होंने अपनी बात कुछ इस तरह रखी।
मेरा नाम भूमि ताम्रकार है और मैं मलखम्ब और योग की नियमित खिलाड़ी हूँ और पदक विजेता हूँ। मैं ग्राउंड बनने के पहले से ग्राउंड को नियमित खिलाड़ी हूँ। प्रशासन द्वारा जो हमें नवनिर्मित ग्राउंड दिया गया है, मैं उसके लिए प्रशासन का आभार प्रकट करती हूँ। अतः मेरे प्रशासन से ये निवेदन है कि ग्राउंड में किसी भी प्रकार की ऐसी गतिविधि ना हो जिससे सिंथेटिक टर्फ को नुकसान पहुँचे।
और स्टेडियम जैसे मैं पहले भी देखा था तो पहले जैसे पानी वानी बरस जाता था तो असुविधा होती थी बच्चों को दौड़ने के लिए, कीचड़ ईचड़ हो जाता था। तो शासन द्वारा वहाँ स्टेडियम का निर्माण कराया गया, जिसे बहुत प्यारा और बहुत ही अच्छा स्टेडियम बन चुका है। लेकिन वहाँ पर अन्य कार्यक्रम ना हो, यही आप लोगों से निवेदन है। और स्टेडियम इसी प्रकार से बना रहा है, इसी से सुंदर बना रहा है और टिकाऊ बना रहा है और ज़्यादा से ज़्यादा स्टेडियम चले, यही आप लोगों से निवेदन है।
पर अब जब स्टेडियम बन गया है, पहले हमें काफ़ी असुविधाओं का सामना करना पड़ता था, जिसके कारण हमें रनिंग नहीं कर पाते थे काफ़ी दिन बारिश से धूल मिट्टी उड़ती थी। और अब ट्रैक बन जाने के कारण हमें अच्छा मिल रहा है, हम बारिश में भी ट्रेनिंग कर सकते हैं और कोई रोक टोक नहीं होती है हमें ट्रेनिंग करने के लिए। पहले काफ़ी लोग टहलते थे, अब टहल रहे हैं, लेकिन काफ़ी समझदारी से टहलते हैं, लेकिन अभी कुछ लोग बाग हैं जो बीच में आते हैं, उनके लिए भी हमें थोड़ा सॉल्यूशन दिया जाए।
तो आप लोगों ने खिलाड़ियों को सुना कि किस तरीके से उन्होंने यहाँ पे ज्ञापन के दौरान मीडिया कर्मियों को अपना स्टेटमेंट दिया है और कहा है कि धार्मिक, सांस्कृतिक एवं अन्य प्रकार के जो कार्यक्रम हैं अब स्टेडियम में ना किए जाएं। बता दें आपको, छतरपुर में रावण दहन को लेकर चर्चाएं लगातार चल रही हैं कि आखिरकार इस बार छतरपुर का रावण दहन कहां पर होगा। इसको लेकर सवाल खड़े किए जा रहे हैं और लोग यह जानना चाह रहे हैं कि आखिरकार इस रावण दहन की जो प्रक्रिया है, जो परंपरा है पुरानी, वह कहां पर होगी। तमाम चीज़ों को लेकर लगातार चर्चाएं चल रही हैं। इसी बीच इन खिलाड़ियों ने एक ज्ञापन सौंपा है कलेक्टर पार्थ जायसवाल को, जिसमें साफ तौर पर यही कहा गया है कि अब से इस स्टेडियम में सिर्फ खेल की गतिविधियाँ हुई हों, इसके साथ ही हम लोगों को प्रशिक्षण सुचारू रूप से मिल सके और उच्च स्तरीय ग्राउंड का सदुपयोग भी हो। इसके साथ ही खिलाड़ी ज़िले की नई उपलब्धि प्रदान कर चुके हैं और यहाँ से खेलने वाला खिलाड़ी नेशनल और इंटरनेशनल स्तर तक भी पहुँचे, इसको लेकर सभी को सोचना होगा, क्योंकि अन्य कार्यक्रम जैसे सामाजिक कार्यक्रम हो और धार्मिक कार्यक्रम, सांस्कृतिक गतिविधियाँ, ये तमाम चीज़ें कहीं और ग्राउंड पर हो सकती हैं, लेकिन खिलाड़ियों के लिए सिर्फ इकलौता यही बाबूराम चतुर्वेदी स्टेडियम छतरपुर में है। इस दौरान कलेक्टर पार्थ जायसवाल से बात करते हुए एक जो वीडियो सामने आया है, जरा इसको भी देख लीजिए।
अच्छा सबने भरा है? और आर्मी में? एक बार मोबाइल बंद कर लो यार मोबाइल बंद कर लो। हाँ आर्मी का किस किसने भरा है? आपने भरा है।
और मलखम वाले कितने लोग हैं? सर ये
और मलखम वाले? अच्छा पीछे भी खड़े हैं।
हाँ सर। मलखम के तो सर सर स्टेडियम के अंदर सर जो अपना।
अच्छा तो मलखम कहाँ करते हो?
तो हमने वरदान एक्सप्रेस के माध्यम से आप लोगों को यह दिखाया कि खिलाड़ी के मन के भाव क्या हैं और वो क्या चाह रहे हैं। इसके साथ ही उन्होंने कलेक्टर को जो ज्ञापन सौंपा है, उस दौरान क्या बातें हुई हैं, वो भी हमने आपको ओरिजिनल वीडियो दिखाया है। तो इस तरीके से आप समझिए कि छतरपुर का इकलौता बाबूराम चतुर्वेदी स्टेडियम अब सिर्फ खिलाड़ियों के लिए समर्पित किया जा रहा है। इसमें खिलाड़ियों का कहना है कि अन्य गतिविधियाँ अब ना की जाएं। अब देखना होगा कि प्रशासन इस पर किस तरीके का फैसला लेता है। इसके साथ ही शहर के जो गणमान्य नागरिक हैं और कई संगठनों से जुड़े हुए लोग या धार्मिक धार्मिक चीज़ों में रुचि रखने वाले लोग हैं, वो किस तरीके से खिलाड़ियों की बात को सम्मान करते हैं और क्या बातें निकलकर सामने आती हैं, वो भी वरदान एक्सप्रेस बताएगा। और साथ में यह भी बताएगा कि आखिरकार इस बार के रावण दहन का कार्यक्रम कहां पर संपन्न होगा। फिलहाल वरदान एक्सप्रेस की इस वीडियो में इतना ही। अपना ख्याल रखिए, सुरक्षित रहिए और हर आप जानकारी जानने के लिए देखते रहिए वरदान एक्सप्रेस। लेकिन उसके पहले आप इस वीडियो के कमेंट सेक्शन पर अपनी प्रतिक्रिया देना ना भूलें और बताइए कि बाबूराम चतुर्वेदी स्टेडियम क्या सिर्फ खिलाड़ियों के लिए ही होना चाहिए या अन्य गतिविधियों के लिए भी खोल देना चाहिए। आपकी प्रतिक्रिया बेहद ज़रूरी है क्योंकि आप लोग शहर के मुख्य स्तंभ हैं।